आज दोस्तों हम अपने एक ग्रूप के पोग्राम में जा रहे हैं जहां पर ड्रेस कोड जो है यह पेस्टल ग्रीन कलर का है तो मैंने यह साड़ी निकाली है बहुत पुरानी है दोस्तों यह साड़ी मेरी तो चलिए मेरे साथ हैस्बेंट जी जो है निकल गए हैं गाड़ी जो थे यह घर में तो मैंने इन से काकर हम लोग को ले चलिए आगे जो है क्या मेरी फ्रेंड रहती है उसको भी ले लेंगे क्योंकि यकी जगे जाना है कया जो है मेरी फ्रेंड अपनी गाडी निकाल लेती है तो हम आ गया मेरी दोस्त का घर और वो निकल करके आ गई सामने ये देखिए मेरी दोस्त पहुँच गये हैं हम लोग गोल्डन आप्पिल ये से वे लाइन्स में है दोस्तों और यहाँ पर सभी मेंबर्स एक एक करके आने लगें कुछ जो है ये हलकी लाइट येलो कलर की भी साड़ी पैने हैं और कुछ जो है पेस्टल ग्रीन कलर के यहाँ पर लिफ्ट में एक साथ छे लोग ही चड़ सकते हैं और पहुँच करके आ गया है सेकेंड फ्लोर में और यहाँ पर पोग्राम है ये तो यहाँ पर एंटरेंस करते ही सबसे पहले ठीका लगता है और हातों में सबको बालों में गज़राट लगाया जाता है और यहाँ पर ये हमारी है आशादी ये जो पोग्राम है दोस्तों ये स्वैम सिध्धा का है ये फाउंडर जो है ये आशादी है आशादी को देख करके बहुती मोटिवेशन और इंस्परेशन मिलती है ये नीतू और यहाँ पर हम आपको अपनी फ्रेंड दीपा से भी मिलाते है दीपा यही वो ही फ्रेंड है इसके घर का इवा मैंने वीडियो बनाए है तकि पूरे घर को इसने हांगिंग बास्केट से कवर कर दिया बहुत बढ़िया डेकुरेट कर रहा है तो ये दीपा है दीप प्रजुलित करके प्रोग्राम की शुरुबात करी गई है ये स्वैम चिद्धा गृप के सीनियर मेंबर है जब ये गृप बना था तो शुरुबात में ये लोग थे अब तो दीरे दीरे काफी लोग आते जा रहे हैं नए मेंबर्स आ रहे हैं इन सीनियर मेंबर्स को देख करके दोस्तों बहुत मोटिवेशन मिलता है सरमनी जो है बोशुरू हो गए इसके बाद कल्चरल पोग्राम चालू होंगे तो बहुत लंबा पोग्राम ये चला था हम सारी क्लिपिंग्स तो नहीं दिखा पाएंगे इसके बाद कल्चरल पोग्राम भी चालू हो गए बहुत अच्छा लगा देख करके दोस्तों ये सभी जितने मेंबर्स हैं ये हमारे आपके बीच में से ही हैं बस सब ने हिम्मत करी और वहां पहुँझ गये हैं इन्होंने भी किरदार निभाया है हम आपको आगे दिखाएंगे क्या निभाया है दोस्तों इन सब प्रोग्राम में जब आओ न तो देखने में लगता है जब हम लोग घर बैठे रहते हैं तो हम लोग सुचते हैं रहे हमारी तो बड़ी उमर हो गई हमें ये नहीं करना चाहिए वो नहीं करना चाहिए लेकिन जब इन सब को देखो तो बड़ा ही मोटिवेशन मिलता है इसके बहुत बढ़िया बढ़िया प्रोग्राम प्रस्तुतियां हुई है इसके बाद दोस्तों जो था मेरे ख्यासे आठ बज रहा था तो हमने सोचा कि चलो भी आप डिनर ले लिया जाए क्योंकि घर भी जाना है हजबन जी का भी फोन आ रहा था बरबर से कि कितना टाइम लगेगा अभी अंदर वहाँ पर पोग्राम चल ही रहे हैं यह है कि हमें थोड़ा जल्दी है तो हम चले आए हैं यहाँ पर डिनर करने के लिए तो यह आपको चारो तरफ का नजारा दिखा दिया जाए तो दोस्तों बहुत अच्छी शाम बीती बहुत मज़ा आया और बहुत कुछ सीखने को भी हमको मिला है तो यह इस तरीके का व्यू है यहां की जो इसकी वीडियो की ओरिजिनल आवाज है वो हमने सब म्यूट कर दी है क्योंकि पीछे बैग्राउंड में जो है यह फिल्मी म्यूजिक चल रहा है उसमें पोग्राम हो रहे है मेरे चैनल में जो है कॉपी राइट स्ट्राइक आ जाएगा इसलिए उसको म्यूट करके हमने वो इस ओवर सारा करा है तो फ्रेंड्स क्यासा लगा है वीडियो कमेंट करके जरूर बताना पसंद आया हो तो देखे थमसब तो देते देना चाहिए न आपको तो फिर मिलते हैं तब तक ये लिए गुड़ बाए